वीडियो को शुरू करने से पहले उड़ीसा में जो दुर्घटना घटी है जिसमें लोगों की जान चली गई है, उन लोगों के लिए मैं श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहूंगा। साथ ही साथ भगवान से प्रार्थना करूंगा कि उनको अपने श्री चरणों में स्थान दे। साथ ही साथ जो लोग इस दुर्घटना में जख्मी हुए हैं, भगवान जल्द से जल्द उन्हें ठीक करे, ऐसी प्रार्थना आप लोग भी कीजिएगा। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। हाँ तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? बढ़िया करनी है तो कोई बात नहीं, आज के इस वीडियो को देखो हो जाओगे, क्योंकि आज हम जिस व्यक्ति के बारे में बात करने वाले हैं उसने अपनी कहानियों को असलियत में बदल दिया है। जी हाँ, आज हम लोग बात करने वाले हैं PARAS THAKRAL और SNEHA SACHDEVA के बारे में। अब देखो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि पारस भाई मेरे ठीक ठाक दोस्त है, मतलब ठीक ठाक बातचीत है मेरी उनसे। अब पारस भाई के साथ जो घटना घटी उसको मैं आपको पहले समझा देता हूँ, उसके बाद मेन वीडियो पे चलेंगे, ठीक है। तो भैया पारस भाई का पूरा नाम है PARAS THAKRAL और आज की डेट में एक ब्लॉगिंग चैनल चलाते हैं जिसका नाम है PARAS THAKRAL ब्लॉग। अब ब्लॉगिंग में आने से पहले पारस भाई उसी इंडस्ट्री में से आते थे जिसके ऊपर आज की डेट में हर दूसरा बंदा थूकता है। जी हाँ, प्रैंक की बात कर रहा हूँ। अब देखो यार, एक बार ये सोचो कि दुनिया कितनी ज्यादा छोटी है। मतलब पारस भाई ने कभी नहीं सोचा होगा कि जिस लड़की को वो एज अ एक्टर एक्सपोज किया करते थे अपनी प्रैंक वीडियोस में गोल्ड डिगर बोल के,
तो आज भी करने वाले हैं गोल्ड डिगर और देखने वाले हैं कौन सी लड़कियां गोल्ड डिगर होने वाली है।
उन्हें उसे रियल लाइफ में भी एक्सपोज करना पड़ेगा गोल्ड डिगर बोल के।
उसके बाद मेरी नींद खुलती है ऑलमोस्ट चार पंद्रह या चार बारह के आसपास। देखता क्या हूं मैं, जैसे ये रूम की साइड आता हूं, भाई ये लड़की स्नेहा यहां पर ऐसे अपना मस्त वीडियो कॉल पे बात कर रही होती है, मस्त मस्त वीडियो कॉल पे बात कर रही होती है।
खैर हम वापस अपने टॉपिक के ऊपर आते हैं। तो पारस भाई ने शुरुआत करी प्रैंक से। प्रैंक के बाद उन्होंने खोला एक ब्लॉग चैनल। उस ब्लॉग चैनल को हाइप तब मिली जब पारस भाई ने दिखा दी अपनी सुहागरात। इसके ऊपर उनका काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म हुआ था और नो डाउट हर दूसरे बंदे ने वही चीज की थी जो आज की डेट में तुम प्रैंक के ऊपर करते हो। समझ गए क्या बोलना चाह रहा हूँ ना। उसके बाद कई बार पारस भाई सौरभ के साथ देखे गए और कई बार बड़ी बड़ी गाड़ियों को अनबॉक्स करते हुए, मतलब कुल मिला के पारस भाई ने अपने ब्लॉग चैनल पे हर वो चीज कर दी जो नहीं करनी चाहिए। खैर पारस भाई ने अगर सुहागरात मनाई है तो डेफिनेटली शादी तो हुई होगी। तो पारस भाई ने शादी करी, उसके ब्लॉग डाले, सुहागरात मनाई, उसके ब्लॉग डाले, उसके बाद उनका बेबी हुआ, उसके ब्लॉग डाले। अब ये सारी ब्लॉगबाजी चली रही थी, तभी एकदम से हमें देखने को मिलता है कि कैसे स्नेहा भाभी, जी हाँ जो पारस भाई की वाइफ हैं, वो एकदम से उनके ब्लॉग चैनल से गायब हो गई। जिसके बाद पता नहीं कौन ने इनसे कमेंट में पूछ लिया कि आजकल स्नेहा भाभी नहीं दिख रही, जिसके कारण उन दो चार कमेंट को रिप्लाई देते हुए इन्होंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है जिसमें यह बताया कि इनका DIVORCE क्यों हो रहा है या फिर DIVORCE हुआ या नहीं। पहली बात तो अगर आप टाइटल ही इतना सेंसिटिव डाल दोगे कि ये है DIVORCE की असली वजह, तो नो डाउट लोगों को यही लगेगा कि आपका अंदर DIVORCE हो चुका है। हाँ, लेकिन अगर कोई आदमी पूरी वीडियो देखेगा तो उसे समझ में आ जाएगा कि अंदर आपने वही किया है जो आज की डेट में हर दूसरा प्रैंक चैनल करता है। क्लियर कट बात है, दिया काटा है भाई ना, और कुछ नहीं। जैसी पारस भाई ने ये वीडियो डाली कि हमारा DIVORCE क्यों हुआ, उसके बाद स्नेहा भाभी ने भी डाल दी, दोनों को बड़ी हाइप मिली और इसी हाइप से इनको पता चल गया कि यार नो डाउट ग्रोथ तो इसी चीज में है, जब तक कंट्रोवर्सी नहीं करोगे लोग हाइप नहीं देंगे। जैसे इन दोनों की DIVORCE वाली वीडियो आई, उसके बाद एकदम से आती है स्नेहा भाभी की एक स्टोरी जिसमें वो ये बताती है कि पारस भाई उनके घर में घुस गए और हरियाणा। इसमें स्नेहा भाभी ये बताती है कि कैसे पारस भाई उनके घर में घुस गए और घर में जाके क्या किए।
तो गाइज मुझे अभी अभी जो है वो जान से मारने की, गोली मारने की धमकी दी है और कल को मुझे अगर कुछ भी होता है तो उसका जिम्मेदार मेरा पति और उसका परिवार होगा। और क्यों धमकी दी है? क्योंकि मैंने अपने बच्चे को मांग लिया सिर्फ इसीलिए।
उसके बाद स्नेहा भाभी का चैनल भी डिलीट हो जाता है, जिसके बाद स्नेहा भाभी एक नया चैनल बनाती हैं और उस चैनल पर कंटिन्यू शुरू कर देती हैं एक्सपोज करना पारस भाई को, जिसके बाद पारस भाई भी गुस्सा हो जाते हैं और उसके बाद एक डेडिकेटेड वीडियो बना देते हैं स्नेहा भाभी के ऊपर।
मैं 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 कभी नहीं चाहता था कि ये चीज है, लेकिन मैं आज ना मुझे मैं बस मैं बहुत परेशान हो गया हूँ भाई कि मेरे को भी तो अपना अपनी साइड रखनी पड़ेगी ना। अगर एक साइड से चीजें आ रही है भाई मुझे भी तो बताना पड़ेगा ना।
सही बात है यार, अगर पारस भाई तुम अपनी साइड नहीं रखते तो ये इंटरनेट पे 1.3 मिलियन वेले लोग बैठे हुए हैं, सॉरी I mean जजेस बैठे हुए हैं, वो अपना फैसला कैसे सुना पाते? जरूरी था आपका साइड रखना।
उसके बाद क्या हुआ, जब उस रात को हमारे बीच में बस कुछ ऐसी चीजें हो गई जिसकी वजह से आज हृदय है।
टू बी ऑनेस्ट भाई, भले ही पारस भाई अपनी वाइफ को एक्सपोज कर रहे हैं, लेकिन इन दी एंड तुमको एक चीज सिखा के जा रहे हैं। पहली चीज, किसी पे भरोसा मत रखो, और दूसरी बात, कोई भी काम करने से पहले सेफ्टी जरूर रखना। और सेफ्टी से अगर तुम मेरा मतलब नहीं समझे तो कोई बात नहीं, I know तुम पारस भाई के सब्सक्राइबर हो। <laughs> खैर, तो पहली वीडियो में पारस भाई थोड़े से दुखी थे, लेकिन दूसरे वीडियो में पारस भाई एकदम गुस्सा हो गए।
आप लोग बोलते थे कि पाउडर वाला दूध हृदय को क्यों देते हो, पाउडर वाला दूध हृदय को क्यों देते हो, बहुत सारे कमेंट आते थे। लेकिन भाई क्या करें, जब माँ नहीं बना कर देगी दूध पिलाऊंगी ही नहीं तो क्या करें, पिलाना पड़ा हमें। पाउडर वाला बच गया दूध क्यों पिला रहा है, उससे तो भाई को बड़ा होकर पूछेगा माँ का दूध पिया होगा, नहीं भाई मैं तो बनाई ही नहीं।
आपके बच्चे से कोई नहीं पूछता भाई, क्योंकि किसी को पता ही नहीं होता कि उसने बचपन में पिया है या नहीं पिया है। ये सारी चीजें उन्हें और हमें कैसे पता चली? जब आपने इंटरनेट पे आके ये सारी चीजें बताई। अगर आप इंटरनेट पे आके नहीं बताते तो किसी को पता भी नहीं चलता और ना उससे कोई पूछता। लेकिन अब गारंटी दे रहा हूं, अब मैं गारंटी दे रहा हूं कि आने वाले टाइम पर जरूर उससे पूछा जाएगा। क्यों? क्योंकि उसके बाप ने ही एक्सपोज कर दिया उसको।
कौन सी ऐसी बेटी होती है, कौन सी ऐसी सेलिब्रिटी नहीं है, कोई भी ऐसी सेलिब्रिटी बता दो जिसने अपने बच्चे को दूध ना पिलाया हो ये कह के।
सेलिब्रिटीज के फैमिली ब्लॉगिंग चैनल नहीं होते ना भाई, वरना हमें भी पता चल जाता कि उसने अपने बच्चे को पिलाया या नहीं पिलाया है। सीरियसली अगर उनके भी ऐसे ही चैनल होते ना तो सोहेल खान भी आके अपनी वीडियो में बताता कि कैसे मलाइका मुझे धोखा देके रात में अर्जुन कपूर से बात किया करती थी।
अब पकड़ी जाती है ये छह महीने बाद अपने कजन ब्रदर सगी मासी के लड़के से बात करते हुए, I love you ये वो, और पता नहीं बहुत ही बहुत वल्गर चैट भी थी।
सगी मासी का लड़का, सीरियसली पारस भाई देखो, किसी से भी कॉल अप करो लेकिन इसकी संगत से थोड़ा दूर रहो ना। पता है भले ये खुद को कुछ भी क्लेम करता रहे, लेकिन मुझे दिख रहा है कि ये सगी मासी वाला कॉन्सेप्ट कहाँ से आया होगा। तो ये मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है, इससे थोड़ा दूर रहो, बहुत सारी चीजें सुधर जाएंगी कसम से। खैर, ये हमारे पारस भाई की सेकंड वीडियो थी जिसमें उन्होंने ये बताया था कि उनकी जो वाइफ है उनका कैसे दूसरे बंदे के साथ अफेयर चल रहा था। उन्होंने उसके चैट्स को दिखाया, साथ ही साथ ये बहुत बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी भी हमको दी कि कैसे बच्चे ने अपनी मां का दूध नहीं पिया। तो ये दो महत्वपूर्ण जानकारियां दे दी थी पारस भाई ने अपनी शुरू की दो वीडियो में। अब मैं आपको लेकर चलता हूं पारस भाई की तीसरी वीडियो पर, ठीक है?
और भाई एक चीज समझना, दिमाग से सुनना सारी बात।
क्यों सुनूं भाई मैं ये चीज सीरियसली मेरे क्या काम आने वाली है? अगर मैं इंटरनेट पे आता हूं तो इसी सोच के साथ आता हूं ना कि कुछ ना कुछ इंटरटेनिंग देखने मिल जाएगा, गाने सुन लूंगा या फिर कुछ नई चीज के बारे में पता चल जाएगा। कोई भी व्यक्ति हिंदुस्तान में इंटरनेट पे इसलिए तो नहीं आता होगा कि उसके घर में जो कलेश चल रहे हैं या उसके परिवार में जो कलेश चल रहे हैं उनका एक वर्चुअल फॉर्म देख ले इंटरनेट पे। पारस भाई सीरियसली अगर आप मेरे दोस्त नहीं होते ना तो जो लैंग्वेज मेरी अभी है ना इससे दस गुना बदतर लैंग्वेज होती। लेकिन कोई बात नहीं, आपसे दोस्ती की है तो निभा रहा हूं और बहुत कम शब्दों में आपको बहुत अच्छी बात समझा के जा रहा हूं कि बंद कर दो भाई। अगर नहीं बंद कर सकते तो इतनी सी बात सोच लो कि ये चीज जो तुम कर रहे हो ना वो आने वाले टाइम पे तुमको ही गिल्ट में डालेगी, क्योंकि इंटरनेट कोई कोर्ट नहीं है, यहाँ की बातें पब्लिक में रह जाती हैं और आने वाले टाइम पे तुमको इस बात पे ताने पड़ेंगे। खैर ये तो हो गई हमारे पारस भाई की साइड जो उन्होंने दिखा दी। अब अपन चलते हैं स्नेहा भाभी की तरफ।
सब मेरे लिए तो सेम ही एक ही कमेंट आ रहा है कि स्नेहा आपको हृदय की याद नहीं आती, तो ऑफ कोर्स यार क्यों नहीं आती हृदय की याद। मदर्स डे के अभी सारी चीजें तो आती है यार, क्यों नहीं आती याद, आती है ऑफ कोर्स आती है।
हृदय को पहले ही याद कर लेती तो ये नौबत ही नहीं आती यार।
मैं सिर्फ इसीलिए ये अपडेट दे रही थी आपको कि हाँ मुझे हृदय की याद आती है, बहुत ज्यादा आती है।
चलो चलो बच्चों, आपको अपडेट मिल गया, हृदय की याद आती है कि नहीं स्नेहा भाभी को। अब चलते हैं अपन उनकी अगली वीडियो पे, ठीक है।
तो एटीन्थ ऑफ अप्रैल को इन्होंने मुझे जिस हद तक मारा था ना, मैं वो यहाँ पे पहले साइड में वो फोटोज आपको शेयर कर रही हूँ, आप पहले ये फोटोज वगैरह देख लो।
सुन रहे हो? ओए ओए इधर इधर बैठ, इधर बैठ। आज के बाद कोई तुझे मारे अथवा पीटे, अगर तुझे कोई पीटता है तो उसके बाद तू क्या करेगा? डॉक्टर। हाँ, तू डॉक्टर के पास ही जाना क्योंकि तू फैमिली ब्लॉगर नहीं है।
कि इनका और इनकी मम्मी का क्या कहना है।
सिर्फ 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 वो चार थप्पड़ तेरे को दिख रहे हैं।
मोनू से।
क्या कह रहे हैं?
वो कहता भाई मैं तो मारूंगा।
पारस भाई ने अपनी वीडियो में कुछ रिकॉर्डिंग सुनाई थी और वैसे ही कुछ मिलती जुलती रिकॉर्डिंग हमारी स्नेहा भाभी ने सुनाई।
और उसने क्या बोला है ये आप ही सुनो।
हेलो, हाँ
भाई स्नेहा का कॉल आ रहा है मेरे पास।
कि इनका और इनकी मम्मी का क्या कहना है।
सिर्फ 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 वो चार थप्पड़ तेरे को दिख रहे हैं।
देखो अगर कोई रिकॉर्डिंग सुना रहा है ना तो फोन में भी ऐसे सुना सकता है, ऐसे रख के माइक के सामने कि भैया ये रिकॉर्डिंग, चलो आपके पास दूसरा फोन नहीं है तो आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगा सकते हो। लेकिन इन वीडियो में कुछ स्पेशल है, जिस तरीके की एडिटिंग पारस भाई की वीडियो में हो रही है उसी तरीके की एडिटिंग स्नेहा भाभी की वीडियो में भी हो रही है। सेम तरीके के इफेक्ट लग रहे हैं, सेम तरीके के फिल्टर लग रहे हैं और सीरियसली स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी सेम तरीके से ही चल रही है। अब देखो इसमें दो कंडीशन है, पहली की पारस भाई और स्नेहा भाभी की वीडियो एक ही आदमी एडिट करता है और दूसरी की दोनों की वीडियो पारस भाई एडिट कर रहे हैं। इन दोनों में से ज्यादा सही ऑप्शन कौन सा लगता है मुझे तुम कमेंट में बता देना, ठीक है।
तो हाँ गाइस, अब बहुत टाइम से जो है वो मतलब क्या कहते हैं, लोग कह रहे हैं कि ठीक है स्नेहा,
लोग कह रहे हैं भाई सीरियसली बताऊं स्नेहा भाभी पारस भाई आप दोनों से कह रहा हूं, घंटा किसी को फर्क नहीं पड़ रहा। कोई लोग आके तुमसे कुछ नहीं कह रहे हैं, ना पूछ रहे हैं, ना किसी को मतलब है तुम्हारी जिंदगी में क्या चल रहा है। लिटरली लोग यहाँ पे सिर्फ एंजॉय करने आ रहे हैं क्योंकि यहाँ पे एक ड्रामा चल रहा है। इसके अलावा उन्हें घंटा मतलब नहीं है। इनफैक्ट मैंने तुम्हारे हर दूसरे कमेंट को स्क्रॉल करके देखा, कोई घंटा नहीं पूछ रहा तुमसे तुम्हारी लाइफ के बारे में। लेकिन उसके बाद भी जब लोग कह रहे लोग कह, भले ही कोई कह रहा हो नहीं कह रहा हो, लेकिन नहीं लोग कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं तो वीडियो बनानी पड़ेगी ना। लोग तो बहुत कुछ कहते हैं, मैं कुछ बोल दूंगा तो डेफिनेटली मेरे ऊपर केस हो जाएगा। एक चीज बहुत ही फैक्ट के साथ बताना चाहूंगा कि तुम्हारी नब्बे परसेंट से ज्यादा ऑडियंस बच्चों वाली है।
कैसे हो कैसे हो कैसे हो? हाँ हाँ अरे सबसे फ़ोटो कराएँगे सबसे।
पहली चीज, तुम सबसे ज्यादा कोलैब करते हो सौरभ के साथ, और सौरभ की जो मैक्सिमम ऑडियंस है ना वो अठारह से नीचे वाली ही है। PARAS THAKRAL ब्लॉग पे आज से तीन साल पहले एक वीडियो आई थी सुहागरात वाली, जिसके बाद इनको हद से ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया। बहुत सारे लोगों ने इसे फनी वे में क्रिटिसाइज किया, बहुत सारे लोगों ने सीरियसली इसको क्रिटिसाइज किया, उनमें से एक मैं था। कुल मिला के आप ये बात बहुत अच्छे से समझ लो कि इनकी सुहागरात वाली वीडियो से कोई खुश नहीं था कि यार बहुत अच्छा कॉन्टेंट बना दिया। कहीं ना कहीं सब लोगों के दिमाग में और मन में यही बात थी कि यार ये क्या बना दिया, नहीं बनाना चाहिए। लेकिन ठीक है, कोई बात नहीं, आपका मन था आपने बना दिया, आपको व्यूज भी आ गए, आपको हाइप भी मिल गई। लेकिन उसके बाद आज की डेट में आप ये जो चीज कर रहे हो यार, आपको बिल्कुल शर्म नहीं आ रही कि आपका एक बच्चा है। आज आप अपनी वीडियोस में एक दूसरे को क्या क्या बोल रहे हो आपको बिल्कुल भी रियलाइज नहीं हो रहा। आप अपनी वाइफ को बोल रहे हो कि वो गोल्ड डिगर थी, उसका अफेयर चल रहा था। आपकी वाइफ आपको बोल रही है कि आपके अफेयर चल रहे थे और आप दोनों एक दूसरे को काउंटर रिप्लाई दे रहे हो, जबकि शांति से बैठ के ये चीज आपस में बंद होनी चाहिए थी। और ऐसा नहीं कि इस तरीके की लड़ाई पहली बार हुई है, हिंदुस्तान के हर तीसरे घर में यही दिक्कत है। लेकिन हिंदुस्तान के हर तीसरे घर में FAMILY VLOGGERS नहीं बैठे कि हर चीज कैमरे में रिकॉर्ड करके डालेंगे। आज अपनी वीडियोस में बहुत प्राउडली बता रहे हो कि यार इसने अपने बच्चे को दूध नहीं पिलाती, तो ये बात आपको पहले रियलाइज होनी चाहिए थी ना। आपको ये बात तो आज से दो साल पहले से पता होगी, तब आप बोल देते ना, या आपस में ये चीज डिस्कस कर लेते कि नहीं यार ये गलत हो रहा है, कि आप इंतजार में बैठे थे कि नहीं यार आज से एक साल, डेढ़ साल, दो साल, तीन साल बाद इसने मेरे ऊपर वीडियो बनाएगी, तब मैं लोगों को जाके बताऊंगा कि यार इसने अपने बच्चे को अपना दूध नहीं पिलाया। स्नेहा दीदी को पता था कि उनका पति किसी और लड़की के साथ ट्रिप पे जा रहा है, तो उनने भी तब नहीं बोला। आपस में डिस्कस करके चुपचाप डिवोर्स हो जाता है। बहुत सारे लोगों के हुए हैं यार, मलाइका का डिवोर्स नहीं हुआ क्या? कितने सारे यूट्यूबर्स के हुए, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाह रहा, लेकिन लोग समझते हैं कितने सारे यूट्यूबर्स के डिवोर्स हुए, लेकिन कोई इंटरनेट पे आके इस तरीके से बताता है कि यार नहीं यार इसने मुझे डिवोर्स लिया है ना, तो अब मैं इसके कैरेक्टर के ऊपर बात करूंगी। लिटरली एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछाले जा रहे हैं और मैं गारंटी दे रहा हूं यार तुम्हें, ऑडियंस तुम मेरे से लिख के रख लो, मैक्स टू मैक्स छह महीने के अंदर ये दोनों तुम्हें साथ में दिखेंगे, साथ में दिखेंगे और सारी वीडियोस हट जाएंगी। लेकिन लोगों के मन में जो बात चली गई है ना वो नहीं हटेगी। टू बी ऑनेस्ट गाइस, अगर आप कोर्ट में भी जाके डिवोर्स मांगते हैं ना तो जज भी आपको मौके देता है, बार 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 बोलता है कि साथ में रहो, डिवोर्स मत करो। इनफैक्ट आज की डेट में तो फुटेज भी अवेलेबल है किस तरीके से जज डांटता है कि मत तोड़ो अपना घर।
और जब सबकी शादी हो जाएगी तब तुम्हारा कुछ नहीं रहे बचेगा यहाँ, ये बूढ़े हो जाएंगे। कल होकर जब माँ पिताजी नहीं रहेंगे तब तुम क्या करोगी? जाना है हस्बैंड के साथ?
हाँ जाना है।
सरकारी नौकरी में है, अच्छा कमा रहा है, आज जाओगी? आज जाओगी?
हाँ तैयार हैं जाने।
तैयार हो तो यहीं से जाओ।
अब वो बोल रही है जाना चाहती बाबा के साथ। हम तो केवल आपको रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि कम से कम एक परिवार को टूटने से बचा सके हम लोग। उस बच्ची की जिंदगी आगे किस प्रकार से जाएगी ये समय ही बताएगा, और उसके लिए आप दोनों जिम्मेदार हैं।
अब अगर कोई व्यक्ति जज है तो डेफिनेटली उसका इंटेलेक्चुअल लेवल बहुत ज्यादा होगा, हम उसके मुकाबले कहीं भी नहीं है। लेकिन ये चीज हमको भी समझ आ रही है कि ये कीचड़बाजी चल रही है इंटरनेट पे, जिसका प्रभाव इनके बच्चे पे पड़ेगा। और नो डाउट अगर इस तरीके की वीडियोस पर कंटिन्यू व्यूज आएंगे ना तो लोग अपने परिवार के ऊपर कीचड़ उछालने से पहले जरा भी नहीं सोचेंगे। और जितने भी लोग इनकी वीडियोस को देख रहे हो, पहली बात तो I know कि तुम में से कोई भी जाके ओपिनियन नहीं दे रहा, बहुत रेयर ऑडियंस होगी जो नो डाउट मेरे से बहुत बड़ी है। मैं नहीं कह रहा कि पारस से बड़ा क्रिएटर हूं, मैं बहुत छोटा क्रिएटर हूं, लेकिन इतना मैं जानता हूं कि जितने भी लोग मेरी वीडियो को देख रहे हो ना उनमें से एक भी बंदा ऐसा नहीं होगा जो पारस की वीडियो पे जाके कमेंट कर रहा होगा कि यार भैया बताओ आज का क्या अपडेट है, आज हृदय किसके पास है, आज हृदय ने खाना खाया या नहीं, आज भाभी ने आपको कैसे कैसे एक्सपोज किया, कोई नहीं कह रहा होगा। और दूसरी बात, कोर्ट में जाओ, DIVORCE फाइल करो, जब DIVORCE हो जाए उसके बाद आके इंटरनेट पे बता देना चुपचाप एक वीडियो में कि अब हम दोनों अलग हो गए। आके एक दूसरे को एक्सपोज करने की जरूरत नहीं है। और अगर तुम्हारा ये ड्रामा सिर्फ व्यूज के लिए है तो प्लीज बंद कर दो भाई, बंद कर दो। नो डाउट घिन आ रही है यार इन कंटेंट को देख के, घिन। खैर नो डाउट मैं राठी के ऊपर वीडियो लिख रहा था, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि अब वो चीज इररिलेवेंट हो गई है और नो डाउट बहुत सारे लोगों ने बहुत तरीके की वीडियो बना दी तो पॉइंट भी उतने नहीं बचे, इसलिए मैंने उस वीडियो को ड्रॉप करके इस वीडियो को बना दिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना ना भूलें, साथ ही साथ मुझे TWITTER पर फॉलो करना ना भूलें। बहुत सारे काम दे दिए, एक लास्ट काम और दे देता हूँ, जाओ जाकर मेरे PODCAST CHANNEL को सब्सक्राइब कर लो, दी SAMRAT शो को। और अगर तुम मेरे साथ हिस्सा बनना चाहते हो एक बहुत अच्छी मुहिम का, तो मेरा Telegram ये ग्रुप आ रहा होगा, इसको जाके ज्वाइन कर लो। बहुत कुछ आने वाला है फ्यूचर में, मतलब ऐसा आने वाला है ना तुम्हें तुम्हारे भाई पे प्राउड होगा। बाकी, बाकी तो सब सेट है, SAMRAT BHAI बेस्ट है। बोलो मेरे साथ जय श्री राम।